नपुंसकता कभी भी अचानक नहीं आती, बल्कि धीरे धीरे और बताकर आती है और आप अगर चाहें तो इसे आने से रोक सकते हैं। लेकिन हर समस्या को नज़रअंदाज करना और हल्के में लेना, ये आदत इस मामले में भारी पड़ती है। इसका खामियाजा कभी-कभी तो शादी टूटने तक भी चला जाता है। मैं आपका दोस्त KAKA Hakim इस चैनल के माध्यम से आपकी तकलीफ़ का समाधान करने की कोशिश करूंगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेलेक्ट करें, जिससे हमारे सभी वीडियो आप तक पहुंचें सबसे पहले। तो दोस्तों, यह समस्या नई बिल्कुल नहीं है। आज से हज़ारों वर्ष पहले भी होती थी और आज भी होती है। लेकिन उस समय जो वैद्य और हकीम थे, आज इनकी संख्या घटकर बेहद कम रह गई है और उन महात्माओं ने हजारों वर्ष पहले ही इस समस्या का समाधान भी बता दिया है। आज ऐसी ही एक जड़ी बूटी जो नपुंसकता में बेहद असरकारक है, उसका नाम मैं आपको बता रहा हूँ, सफेद मूसली। दोस्तों, यह जड़ी बूटी भारत के अंदर बड़े पैमाने पर पाई जाती है और देखने में ऐसी होती है। भारत के कोने-कोने में देसी दवाई की दुकानें, जिन्हें हम पंसारी भी बोलते हैं, वहाँ आसानी से उपलब्ध हैं। इसकी गुणवत्ता के आधार पर ही इसकी कीमत भी तय होती है। आपको चार सौ रुपये से दो हज़ार रुपये किलो तक यह मिल सकती है। यह जड़ी बूटी करती क्या है, यह जानना आवश्यक है। यह जड़ी बूटी हमारे शरीर में पाचन के बाद उस द्रव्य का सबसे अधिक निर्माण करती है जिसका नुकसान मैथुन में होता है, और वो है वीर्य। वीर्य की कमी ही शरीर में नपुंसकता को जन्म देती है और जिस तरह नपुंसकता धीरे-धीरे आती है, उसी तरह धीरे ही इसका इलाज होता है। लेकिन अगर सफेद मूसली का सेवन सही तरीके से किया जाए तो एक महीने में ही यह आपको 16 साल के मदमस्त नौजवान में बदल देती है। लेकिन इसके प्रयोग से पहले इसका तरीका ज़रूर सीख लें। बहुत से लोग इसे पीसकर चूर्ण बनाकर दूध के साथ या वैसे सेवन करते हैं और कोई फ़ायदा ना होने पर निराश हो जाते हैं और फिर आयुर्वेद को ही ख़राब समझने लगते हैं। आयुर्वेद में हर औषधि के सेवन की विधि बताई गई है कि उसे चूर्ण के रूप में लेना है, वटी के रूप में लेना है, काढ़ा बनाकर लेना है या फिर पाक बनाकर लेना है या फिर अन्य किसी और प्रकार से। इसी प्रकार सफेद मूसली को लेने का तरीका जो आयुर्वेद में बताया है वो पाक के रूप में लेने को बताया गया है और इसकी फॉर्मूलेशन को कहते हैं Muslipak.
पाक बनाना एक जटिल प्रक्रिया है, घर पर बनाना थोड़ा कठिन है और पाक में और भी कई जड़ी बूटियाँ पड़ती हैं जो मूसली पाक का पाचन अच्छे से करवाने में मदद करती हैं और इसकी ताकत को कई गुना बढ़ा देती हैं। और ये सभी जड़ी बूटियाँ हर जगह उपलब्ध नहीं होती, जिसमें कुछ नाम मैं आपको बता देता हूँ। जैसे सबसे मुख्य है सफेद मूसली, फिर देसी घी, फिर दालचीनी, तेज पत्ता, सौंठ, पीपली, शतावरी, चित्रक, गोखरू, हरितकी, लौंग, जायफल, जावित्री, कौंच बीज, सेमल छाल, अकरकरा, बंगभसम, मकरध्वज, बाला, वंशलोचन इत्यादि। इतनी सारी जड़ी बूटियाँ कभी कहीं कुछ नहीं मिलेगा, कहीं कुछ नहीं मिलेगा, तो इस कारण किसी अच्छी कंपनी का बना बनाया आप ले सकते हैं। अच्छी कंपनी मैं इसलिए कह रहा हूँ कि वो लोग जो इसकी प्रिपरेशन है और जो फॉर्मूलेशन है उसमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। तो जैसे ही आप इसे लेना शुरू करेंगे, दो से तीन दिन के बाद ही जोश दिखाई देने लगेगा। लेकिन बैटरी जब तक ठीक से चार्ज पूरी तरीके से ना हो जाए तब तक संयम रखें और इस दौरान तेल और खटाई का सख्त परहेज करें। दोस्तों, आप सुखी रहें, इसी कामना के साथ विदा लेता हूं। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।